Hello everyone, welcome and welcome back to Big Faction YouTube channel So, आज के वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है WhatsApp Marketing So, हम आज डिस्कस करेंगे कि WhatsApp Marketing क्या होती है हमें WhatsApp Marketing क्यों करना चाहिए क्यों किसी seller को consider करना चाहिए WhatsApp Marketing को करने के लिए या फिर उससे क्या benefits होते हैं कैसे आप WhatsApp Marketing कर सकते हैं कौन से टूल्स हैं जो अवेलिबल हैं Market में and कौन से से फ्री टूल्स हैं जो आप यूज कर सकते हैं and क्या ऐसी चीजे हैं जो हमें ध्यान रखने की है तो आए ये शुरू करते हैं बिना किसी दिरी के कि कैसे किया जाता है WhatsApp Marketing So, सबसे पहले कि WhatsApp क्या है तो WhatsApp एक application है जहां पर आपको एक अगर मैं fact बताऊं तो 2.4 billion users हैं all over globe और अगर मैं एक और फैल बताऊं 18.6 hours जो है लोग spend करते हैं approximately per month तो अगर कोई आपका जो audience है उतना ज़ादा time किसी platform के उपर use कर रहा है तो हम इसे use करते हुए marketing क्यों नहीं कर सकते तो वहाँ पर आजाता है WhatsApp Marketing तो WhatsApp Marketing क्या है तो basically WhatsApp Marketing यह है कि आप WhatsApp को use करते हुए अपने products या services के बारे में अपने audience तक अपने potential buyers तक अपने messages को text के format में images के format में या फिर अलग-अलग format में अपने brand के बारे में आप promote करते हैं उन तक आप अपनी awareness फैलाते हैं तो इसे कहते हैं WhatsApp Marketing WhatsApp Marketing का सबसे जो important point है कि आप instantly connect हो सकते हैं आप किसी से instantly chat कर सकते हैं उसको instant support प्रोवाइट करा सकते हैं तो यह सबसे एक आप कह सकते हैं कि leading factor है कि जो WhatsApp Marketing को एक काफी अच्छा option बना देता है तो आप जानते हैं कि आपको क्यों करनी चाहिए किसी भी seller को WhatsApp Marketing के लिए opt क्यों करना चाहिए सबसे पहला point है customer engagement customer engagement में आप WhatsApp को use करते हुए अपने आप एक personalized आप किसी को बता सकते हैं कि क्या better रहेगा आपके products के टर्म में आपके services के टर्म में आप उनको real time assistance provide करा सकते हैं जो कि in turn आपकी brand के trust को build करता है आपकी brand के authenticity को build करता है एक platform को use करते हुए वो है WhatsApp So next point है quick updates and notification तो मान लिजी कि आपका कोई existing buyer है already ठीक है तो उसको आप अपने नए कोई product launch के बारे में अपने अफस के बारे में एक काफी अच्छा benefit है कि आप कर सकते है वाटसाइब के थूरू The next point है वो यह है कि targeted marketing targeted marketing क्यों तो कैसे अब भी अगर आप जबी वाटसाइब marketing कर रहे हैं तो आप एक group एक list बना सकते हैं उन लोगों की जो एक particular segment में fall करते हैं आप उनको जो है एक उनके लिए customized message send कर सकते हैं उनके लिए customized offer send कर सकते हैं तो काफी एक अच्छा आपको narrow down करने का option देता है आपको बस उसकी according list या फिर एक group create करना होता है जहां पे आप उनको उनके जरूरत की according उनके interest के recording आप उनको messages या फिर offers send कर सकते हैं तो यह भी एक काफी अच्छा benefit है WhatsApp marketing का कि आप उनको आप काफी एक narrow down करके target कर सकते हैं अपने audience को next जो point है वो है higher conversion rate जैसे कि आप one-to-one conversation कर पाते हैं अपने potential buyer से आप उनके concerns को एक one-to-one communication की थूरू आप उनको resolve कर पाते हैं तो उससे intent क्या होता है कि आपका conversation होता है जो communication होता है वो एक काफी अच्छा build होता है अपके buyer के साथ और buyer को भी confidence build हो जाता है आपके brand के अंदर correct तो उससे क्योंते हैं कि जो conversion के chances होते न वो भी बढ़ जाते हैं तो यह भी एक काफी अच्छा benefit है अगर आप WhatsApp marketing के लिए अगर आप जाना चाते हैं तो यह आप consider कर सकते हैं कि अगर आप अपने buyer के concerns को one to one level पे आप resolve करना चाते हैं तो WhatsApp marketing को opt करना भी काफी अच्छा आपके लिए decision हो सकता है अब यह तो हो गए कि sellers को क्यों opt करना चाहिए क्यों consider करना चाहिए WhatsApp marketing को इसके अलावा कुछ और advantages भी हैं जो मैं आपको बताती हूं कि आपको क्यों WhatsApp marketing को consider करना चाहिए तो सबसे पहला जो होता है वो है wide reach जैसे कि मैंने आपको इंट्रो में बताया होगा कि इसके over 2 billion से जादा इसके users हैं तो आप जो है काफी एक अच्छे audience को काफी अच्छे number of audience को आप रीच कर सकते हैं सिर्फ एक platform के through काफी जादा लोग क्योंकि available हैं तो आपको geographical boundaries के बारे में सोचने के जरूरत नहीं है आप international and national जिसका भी आपके बास number है जितने भी लोग available है अगर आप उनसे contact कर सकते हैं तो WhatsApp एक काफी अच्छा option हो जाता है एक काफी advantage हो जाता है बाकी platforms के उपर अब इसके अलावा और एक point है जैसे की direct communication मैं इसके उपर बहुत ज्यादा emphasis इसलिए करी हूँ कि काफी एक important factor हो जाता है अगर आप अपने audience के साथ अपने audience के साथ अगर आप one-to-one communication कर पाते हैं तो आप उनके साथ एक personal relationship बिल्ड कर पाते हैं जो कि of course conversion में भी काफी जादा help करता है तो direct communication कर पाना जो कि I think बहुत से platform पे Google आप ले लीजे वहाँ पर थोड़ा सा चाहूंगी WhatsApp marketing के बारे में वह यह है कि WhatsApp marketing काफी cost effective है अगर आप बाकी marketing method से आप इसको compare करेंगे क्योंकि WhatsApp खुद में ही एक free platform है कोई भी उस कर सकता है कोई charges किसी को pay नहीं करने पड़ते हैं तो आप अगर आपके पास business WhatsApp है तो बाकी marketing methods है उसको अगर आप compare करेंगे तो WhatsApp marketing काफी cost effective पड़ती है आपको आपको बस creatives पर ध्यान देना है कि आप सही creative जाल रहे है सही content जा रहा है उसके लावा कुछ जादा आपको significant आपको cost incurred नहीं करना पड़ता है WhatsApp marketing के term में WhatsApp का एक और benefit आप कह सकते हैं वीडियो सेंड कर सकते हैं voice notes आप सेंड कर सकते हैं तो उससे क्या होता है कि जो आपका content है वो सिर्फ एक ही form में नहीं जाता तो उससे आपका conversion है जो आपकी copywriting हैं बाकी जो सारी चीज़े हैं वो काफी interactive हो जाती है काफी engaging हो जाती है एक तरीके से एक last benefit या फिर आपके सकते advantage जो है वो यह है कि आप जो भी messages मालीजे WhatsApp से आप भेजते हैं तो उसके जाजा chances होते हैं तुरंत send होने के और उसी time read होने के भी आप यह भी monitor कर सकते हैं कि कौन आपके messages read कर रहे हैं या फिर क्या उसका status है आपने किया है उसका एक real time में आप effectively आप communicate कर पाते हैं अपने जो audience है उनके साथ and जो message आप भेज रहे हैं उनकी तरफ से communication होता है जो भी उनकी तरफ से message आ रहे है तो आप real time में आप उसको monitor कर पाते हैं कि वह उसका status है तो मैंने आपको यह बता दिया कि क्या-क्या advantages है क्यों आपको करना चाहिए WhatsApp marketing क्या benefits हैं बाकी marketing methods के उबर अब यह देखेंगे कि आप इसको कर कैसे सकते हैं कौन से ऐसे platforms है या कौन से ऐसे tools है जिनको आप use कर सकते हैं कौन से APIs है जिनको आप use कर सकते हैं तो वैसे तो market में बहुत से options available है अगर आप सिर्फ Google करेंगे WhatsApp marketing tools and all तो आपको बहुत से options available हो जाएंगे पर यहां पर अगर आपको एक सबसे famous बता हूं जो सबसे जादा widely used होता है वह वार्ती.io तो आप वार्ती.io के लिए भी जा सकते हैं जो उनके purchase करने का जो भी उनका procedure आप देख सकते हैं वह आप ले सकते हैं पर इस वीडियो को create करने का main motive यह था कि हम आपको यह बता हैं कि कौन से ऐसे free tools है यह free extensions हैं जो आप अपने chrome में यह अपने laptop के उपर use करके आप कर सकते हैं तो अब हम जानते कि क्या है WhatsApp marketing की strategy या आप कैसे कर सकते हैं जो में free extension बता रहे थी उसको use करके आप किस तरीके से WhatsApp marketing कर सकते हैं तो सबसे पहला point जो होता है वो यह है कि define your goals and KPI आप जो अगर marketing करना जाते हैं मानने आज के day में 100 messages आप send करेंगे तो आज के day का goal क्या है अपका main किया managing आप मैसेजेचर करने वाले सेन् वाले इन तो क्या होने वाला है या अपको kpi क्या होने वाला है या फिर आपका goal क्या है वो आपको पहले से ही measure आपको define करके रखना है अगर आप नंगे जेए तो उसका अब भी आप गोल्ड करके रखें डाउन दलें थी मंस का कैसे होने वाला है तो आप एक मेजरेबल गोल्ड और केपिया जो है आप अपने स्टैंडर्स को बैसे डिफाइन करिए अब वाटसे मार्केटिंग करना काफी इसी है वह खाली एक टू स्टेप का प्रोसेस है अगर यह सारी चीज़े ध्यान रखना बहुत ज़्याद जरूरी है सेकेंड पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है वह यह है कि पिंट डाउन या टागेट आउंडियंस आपको यह ध्यान रखने कि आप किसे टागेट करने वाले हैं अगर मैं एक जोलरी भेजती हूं मेरे पास अगर मान लिजे थाउजन ओफ डेटा है मेरे पास पहले ऑफलाइन स्टोर में थाउजन लोग आके जिनका मेरे पास डेटा पड़ा हुआ है तो अब उसमें से मैं सभी को टागेट करने वाली हूं या फिर मैं जो मेरा ओफर आ रहा है उसमें जो 10,000 के प्लस का जो खरीद करना टागेट कर अच्छ को भी पिन करना काफी जादा जुरूरी है आपके लिए उसके बाद थर्ट पॉइंट होता है कि बिजनेस वाट्साप आपका नॉमल जो वाट्साप होता है उसके अलावा आपको बिजनेस वाट्साप भी क्रिएट करना पड़ेगा अगर आप व करते हैं उसका एक स्टाइल होता है उसके वोइस होती है तो आपकी जो मेसेजेज जाती है माली जी कि आप कि जो वोई से जो की परस्नालेटी है वह पहले से डिफाइन करें मारकटिन स्टाट करने के पहले उसके बाद नेक्स जो पॉंट है वह कि आपको एक कॉंटाक लिस्ट बिल्ट करनी है यह आई फिंग हमाने हमने प्रीवेस डिश्न कि कि यहां पर यहां पर हमने काफी अच्छा यहां पर इस तरीके से बिल्ड किया हुआ है तो आपको भी इसी तरीके से contact list बिल्ड करके रखनी होगी नेक्स आएंगे कि आप कैसे अपने communication को बिल्ड कर सकते हैं तो क्योंकि ये वीडियो इस तरीके से कि आप कैसे free में आप कर सकते हैं तो किसी content writer को hire करनी के ज़रूरत नहीं है मैं आपको ये बता हैं कि आप कैसे free में आपने लिए content जो है वो design कर सकते हैं तो content design करने के लिए आपको दो जो software याप मैं कर सकते हूं कि extensions आप यूज कर सकते हैं सबसे पहले जो आजकल सबसे ज़्यादा popular है वो है चार्ट GPT तो chat GPT को हम use करेंगे एंड उससे हम पूछेंगे कि आप हमारे लिए content बना के दो ठीक है अब वो एक content बना के देगा एंड उसके बाद हम एक और tool यूज करेंगे जिसको कहते है हमें quillbot तो इन दोनों को use करने से क्या होता है कि सबसे पहले हमें generate करनी के ज़रूत नहीं है chat GPT हमारे लिए content generate करके देगा जब वो हमें generated content मिलेगा उसमें आपको जैसे भी changes करने अब अपने कर लूंगी मेरा जो chat GPT का है openai.com chat.openai.com तो यहां पर मैंने search कर लिया short marketing content for free seller account launch on Amazon and Misho तो यह हमें यहां पर इसने content इस तरीके से दे दिया है अब यह content यहां पर मिल गया मुझे आपको दो तीन जीज़े यह ध्यान रखनी है कि सबसे पहले कि आपका जो content है उसमें सबसे last में call to action होना चाहिए उसमें interested या फिर drop high now इस तरीके से यहां पर देख सकते हैं कि sign up now का यहां पर लिखा हुआ है अब यह content है इसको मैं quillbot को use करते हुए यहां पर मैं इस तरीके से open कर दोंगी and फिर जो है यह same content होता है इसको मैं आपर copy paste कर सकती हूँ यहां पर तो यह यहां पर इस तरीके से आपको एक और भी अच्छा content मिल जाता है अब यह तो मैंने आपको idea दे दिया कि कैसे आप कर सकते हैं इसमें आप कैसे use कर सकते हैं अब यह आपके creative freedom पे independence में छोड़ जैती हूँ कि आप कैसा content यहां पर design करेंगे क्योंकि content जो होता है वो आप ज्यादा important होता है आपको एक और चीज़ यहां पर यहां रखनी कि अपनी audience को आप spam नहीं करें आपको एक और यह भी चीज़ बहुत ज्यादा ध्यान रखनी है आप जो content आप deliver करते हैं उसमें सिर्फ offers के बारे में या फिर सिर्फ यह नहीं होना चाहिए कि हमारी service ले इसको कैसे यूज करना है तो यहां पर हमारे पास थोड़ा content already ready है मतला पास जो data है वो already ready है ठीक है तो अभी हमें यहां पर अगर आप यहां पर देखेंगे तो मेरे पास already extension जो है वो installed पर मैं आपको यह भी बता देती हूं कि कैसे आप install कर सकते हैं तो यह मैंने extension पास में जाती हूं यहां पर और यह आपको मैं हम यह काम करेंगे कि आपको जो लिंक है वो भी हम हमारे description में add कर देंगे ताकि आप directly उससे access कर सके तो यहां पर मैं आ गई बस आपको यहां पर add to chrome पे इस तरीके से click करना है वो यहां पर पूचता है आप extension यहां पर add कर लीजे और बस यहां पर open whatsapp पर click करना है इस तरीके से आपका whatsapp जो है पहले open होगा अब कभी भी जो है आपका system में आपके जो chrome में आपका whatsapp open होना चाहिए तभी आप इस extension को use कर पाएंगे ठीक है तो यहां पर मेरा whatsapp पहले open हो जाए तो यहां मेरे background में यहां background में देखिए whatsapp open हो रहा है यहां पर यह extension open हो गया है तो यहां पर कुछ data आप यहां पर इस तरीके से डाल देते हैं numbers को आप directly इस तरीके से copy कर सकते हैं जो यहां पर मैंने 10 numbers या 20 numbers आप यहां पर copy कर लिजे यहां पर मान लिए मैंने इतने numbers को copy कर लिया और फिर मैं यहां पर extension WhatsApp के उपर जाकर यहां पर मैंसे WhatsApp के उपर जाकर यहां जो extension है इसमें यह numbers को मैं यहां पर copy paste कर दूँगी आप यहां देख सकते हैं कि हमने यह same content आप देख रहे हैं आप इसे काफी better content जो है chat GPT and quillbot को use करते हुए बना सकते हैं तो इस तरीके से आपको number यहां पर डालना है यहां पर content आपको डालना है तो इस तरीके से जो content है number आपके पास दो चीज़ें आपको make sure करना है कि आपके पास number जो है वो number की list ready हो WhatsApp marketing करने के पहले इस तरीके से आपके पास content ready होना चाहिए आपको एक बार content यहां पर ready होता है बस आपको यहां पर इसके उपर click करना है और आपका जो messages है वो जाना start हो जाएंगे आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर इस तरीके से हो जाता है messages जाना start हो जाते है तो इस तरीके से आपका जो messages होता है आपने देखा कि मुझे मतलब जो actual marketing है अगर मेरे पास एक number का list और मेरे पास content अगर ready है तो मुझे 5 मिनट भी नहीं लगेगा hundreds of number पे अपना message जो है वो deliver करने के लिए तो main point जो WhatsApp marketing का वो यह है एक बार आपको number डालना होता है and boom आपका WhatsApp marketing स्टार्ट हो जाता है तो काफी easy steps है अगर आपको बस chrome extension install करने आता है आपको अगर content generate करने आता है अगर नहीं करने आता है तो उसके लिए भी हमने आपको method बता दिया अब यह तो होगे कि आप WhatsApp marketing कैसे करेंगे उनको time से respond करें यह customer service जो है आपकी message जाने के बाद वो आपकी सही होनी चाहिए तो यह जो सारे points है वो आपको ध्यान रखने के लिए है अब आपको यह तो हमने बता दिया कि क्यों करना चाहिए कैसे करना चाहिए कौन से टूल आप यूज कर सकते हैं तो यह सारे चीज़े तो हमने आपको बता दिया अब आपको यह भी बता देते हैं कि क्या-क्या precautions आपको लेने चाहिए तो सबसे पहला जो precaution है वो यह है कि आपका जो system है और आपका जो mobile है या जिसमें आपका WhatsApp web actually installed है तो sorry आपका WhatsApp business है जो installed है यह सारे दोनों जो है सेम आपका wifi पे या सेम आपके hotspot पे होना चीज़े अगर मानगीजिए आपका WhatsApp बैन होता है तो आपको यह भी ध्यान रखना है कि उसके बाद आप अपने सिर्फ hotspot से चला है आप वो same wifi पे ना करें आप content जो आपका अच्छा नहीं होगा उतने ज्यादा chances होते हैं आपके report होने के एन आपका WhatsApp बैन होने का तो यह भी आपको एक चीज़ ध्यान रखना है एक और चीज़ ऐसे free tools को याद ध्यान रखना होता है कि आप 100-200 से ज्यादा messages एक time पर या 24 hours के अंदर ना करें अलावा जो है अगर आपने सुना होगा तो WhatsApp का एक broadcast list होता है तो वो उनका official एक system है जहां पर आपके पास जो list आपके पास जो numbers saved होते हैं उनको आप एक group में convert कर सकते हैं जो group होता है उसमें जो message होता है वो सबको एक साथ जाता जरूर है पर वो group के तौर पे और नहीं create होता है जहां पर सबको एक individually message जाता है और बाकी जो numbers होते है उनको Aware that are no visible or no visible तो अगर आप जानना चाहते हैं कि WhatsApp broadcast list को आप कैसे create करें, कैसे आप broadcast list use कर सकते हैं, तो आप हमें comments में ज़रूर बता है, हम next video उस पर ज़रूर आएंगे, तो आज के video के लिए इतना ही, I hope ये video आपके लिए useful रहा हो, आपने इसमें से कुछ अपने सीखा हो कि WhatsApp marketing कैसे करते हैं Thank you, followers for more such content, don't forget to comment and like this video.